Hello Everyone, Welcome to Daily Prelium Booster Current Affair Program तो आज हम 5 जुलाई 2021 के जो Current Affair के Important Questions रहे हैं उनको आपके साथ डिसकस करेंगे जो कि आपके आने वाले exams के लिए बहुत important हो सकते हैं तो आएए देखते हैं अपनी Questions के इस सिरीज को जो हमारा पहला Question है कि अभी किसे उत्राकर्ण के ग्यावे मुख्यमंत्री के रूप में न्यूक्ति किया गया है सबसे पहले हम इसके Background के बारे में चर्चा करेंगे देखिए भारतिय सम्विधान के अनुछेद 164 के अंतरगत ये बात लिखी गई है कि राजयपाल चीफ मिनिस्टर की न्यूक्ति करेगा और कुछ भी इसमें नहीं लिखा गया है केवल इतना लिखा गया है कि राजयपाल चीफ मिनिस्टर की न्यूक्ति करेगा और सबसे important बात क्या है, कि जो CM और PM का कारेकाल है, इसको याद रखिएगा, जो CM और PM का कारेकाल है, वो निश्यत नहीं है, अगर कभी भी आप से exam में पूछ ले, कि क्या इनका कारेकाल 5 साल के लिए होता है, तो ये 5 साल के लिए नहीं होता है, ये राज्यपाल और राष्टपती के परसाथ परियंत कारे करते हैं, जब तक इनका बहुमत लोगसभा और विधानसभा में बना रहता है, तब तक ये मुख्यमंत्री और प्रधान मंत्री के पदवर रह सकते हैं, अभी जो उत्राकर्ण के 11 मुखंदरी के रूप में नियोक हुए हैं, उनका नाम है उसकर सिंग धामी, और ये इस समय उत्राकर्ण के सबसे यंगेस्ट सीम है, इससे पहले जितने भी सीम रहे हैं, वो सब उम्र दराष्ट थे काफी, और जो सीम बनने के लिए एक मिनिमम्म एज होनी चाहिए, वो है 35 साल, और ये व्यक्त जिसमें 35 साल की उम्र पूरी कर रही है, वह ही eligible है सीम बनने के लिए, यानि ठीक है, बढ़ते हैं, नेक्स वोशन के ओर, हमारा जो नेक्स वोशन है, कि अभी हाले ही में किस देश में सात्वी हिंद महासागर नोसेना संगोष्टी का आयोजन किया गया, हमारे जो चीफ आफ डिफेंस, स्वरी चीफ आफ जो नेवल स्टाफ हैं, करम वीर सिंग इन्हों ने इसको जो है वर्चुली जोईन किया, और इसकी जो प्रोग्राम चल रहा था, या 28 जून से लेके एक जुलाई तक चल रहा था, फ्रांस में, ठीक है, तो इसका correct answer है, फ्रांस, तो सत्मा जो इसका संसकरान हुआ, कहां पर लॉंच किया गया था, फ्रांस में, ठीक है, बढ़ते हैं, हमारा जो next question है, कि किस खिलाडी को टोक्यो पैरा लॉंपिक के लिए भारती धजवाहग चुना गया है, धजवाहग क्या होता है, जैसे आप लॉंपिक में देखते होंगे, एक रिक्टी जो है, भारत का जढड़ा लेका ऐसे आगे जा रहा होता है, उसको धजवाहग कहते हैं, तो इस बार जब टोक्यो पैर लॉंपिक हो रहा है, तो किसे इसके लिए न्यूक्त किया गया है, तो देखे, अभी यह जो ओलंपिक हो रहा है, टोक्यो पैर लॉंपिक, यह कुल 24 अगस्त से 5 सितंबर तक चलेगा, और इस दर्मियान, जो एक मरियपन थंगे वेलू नाम के एक हाई जंपर हैं भारत के, इन्हें जो है, इसके लिए न्यूक्त किया गया है, कि आप जो है भारत के धजवाहक होंगे, इनकी इमेज आप जो है, अपने स्क्रीन पर देख रहे होंगे, इन्हें 2016 में इन्होंने जब रियो उलंपिक में भाग लिया था, तो उस समय इन्होंने गोल्ड की प्राप्ति हुई थी, यानि इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था, तो इस वएसे इन्हें इस बार जो है, धजवाहक न्यूक्त किया गया है, ठीक है, अब बढ़ते हैं अपने नेस्ट कोशन पर, हमारा जो नेस्ट कोशन है कि अभी WHO ने किस देश को मलेरिया मुक्त गोसित कर दिया है, अभी डालें, वर्ल्ड हेल्थ और्गनाजेशन के बारे में, तो इसका हेड़ुकॉर्टर है, जिन्हेवाज सुट्जर लेंड में, और इसकी स्थापना हुई थी, साथ अप्रेल 1948 किया, और ये एक UN बाड़ी है, यानि याद रखिएगा, एक्जाम में कभी-कभी ये कोशन स्मीर पर जो भारत का एक एरफोर्स स्टेर्शन है, वहाँ पर क्या हुआ, कि ड्रोन से हमला हुआ, इसी को देखते हूँ, अभी हैदराबाद इस्थे गरेने रोबोटिक्स कंपनी ने एक स्वदेशी डिफेंस ड्रोम जो है, विक्सित किया है, उसका क्या नाम है, तो इस कराब हो गई, लेकिन वो सक्षम नहीं है इलाज कराने में, तो ऐसे लोगों के लिए एक बीमा योजना आंधर प्रदेश सरकार ने लाँच किया है, तो यहाँ के जो CM है, जगन मुहन रेड़ी साहब, इन्हों ने इसके लिए साड़े साथ सो करोड रुपे का मुगतान कि और कहा कि एक ऐसी योजना हम चलाने वाले है, ठीक है, अभी किस राज्य में, राज्यक के इसाजित प्रदेश में, हेल्पलाइन सुकून का उध्वाटन किया गया, देखे, जो हमारा जम्मो और कस्मीर का रीजन है, वहाँ पर बहुत सारे लोग, एक तो वो सब कोरोना से परिसान है, और वहाँ पर मादक उसे करण क्या होता है, वहाँ पर रातंकी हमले होते हैं, तो ऐसे में, जो जम्मो और कस्मीर के लोग की मानसिक सिती है, उसको अच्छा करने के लिए, उसमें सुधार करने के लिए, एक 24x7 परामर्स हेल्पलाइन, सुकून का उध्वाटन किया गया है, जम्मो कस्मीर के द्वारा, तो इसका correct answer क्या है, एक जम्मो और कस्मीर, ठीक है, बढ़ते हैं, next question क्यों, जो मारा next question है, कभी हाल ही में, किसे वायुषेना के नए उप्प्रमुक के रूप में नियुक किया गया है, इसका correct answer है, विवेक राम चौधरी, इन्हो उने जो इसके पहले वाइस एर मार्सल थे हरजी सिंग अरोरा उनको रिप्लेस किया और इससे पहले जो है विवेक राम चौधरी जी कमांडर इन चीफ थे वेस्टर एर कमांड में ठीक है तो इन्हें जो है अब वाइस वाइस चीफ आफ एर फोर्स गोशित कर दिया गया है ठीक है बढ़ते हैं नेस्ट कोशन के और अभी हाल ही में भारती सूध करता होने कि सराज में ब्लैक ब्लैक बैलीड कोरल साप खो जा है यह देखे यह आप इमेज देख रहे हैं यह है यह है वो इमेज जो ब्लैक बैलीड कोरल सापका है और इसको इस बार खोजा गया है उत्राखण में ये बहुत ही rare पाया जाता है और इस बार इसको उत्राखण में देरा गुदून में researchers ने पाया है तो आज की जो हमारी discussion थी वो यहीं तक थी हम आप से मिलेंगे कल के अपने current affair के series में अब हम current affair का जो बेटेज है वो exam पे दिन पर दिन बढ़ता जा रहा है so thank you class thank you so much